हड़प्पा सभ्यता का भौगोलिक विस्तार मतलब देखिए, जब कभी मैप बनाते हैं मैप, तो हमेशा मैप में ऊपर की दिशा उत्तर की दिशा होती है, ये दक्षिण की दिशा, ये पूरब की दिशा और ये पश्चिम की दिशा। फाइन, ये मैप बनाना फटाफट सीख लीजिए। इतिहास की कक्षा में, इतिहास के उत्तरों में अगर कहीं भारत का मैप बनाना पड़ा, भारत का यही मैप आपको बनाना है, पूरा ऊपर बनाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ऊपर की जो आकृति है वो इतिहास में प्राचीन काल में, मध्यकाल में लगातार बदलते रही, तो उसको चर्चा में नहीं जाना। ये, ये आउटलाइन जो कभी बदलेगा नहीं। फाइन, तो देखिए क्या है, ये नदी आपको पता है, ये सिंधु नदी, ये झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास और सतलज, ये है गंगा नदी, ये गंगा नदी, ये यमुना नदी, ये नर्मदा, ये ताप्ती, ये गोदावरी, ये कृष्णा, तुंगभद्रा और कावेरी। खैर उधर छोड़ दी। इन नदियों के अलावा दो और नदियां हैं छोटी छोटी, तीन नदियां छोटी छोटी, तो याद रखना चाहिए आपको। एक नदी है यहाँ पर यमुना की सहायक, ये कौन सी नदी है? व्हाइट जो मैंने किया है देखिए, दिल्ली मेरठ, कोई बताएगा नाम इसका? ये कौन सी नदी है? दिल्ली मेरठ, यमुना की सहायक नदी। इस नदी का नाम देखिए, ये नदी है, इसका नाम है सहायक है, हाँ वेरी गुड वेरी गुड, इसका नाम है हिंडन नदी। यहाँ पे हिंडन, ठीक है हिंडन। यहाँ पर ये जो गोदावरी की सहायक नदी है छोटी सी, ये कौन सी नदी है? गोदावरी की सहायक, कोई बताएगा? ये है आपको प्रवरा नदी, प्रवरा नदी। फाइन, ये हिंडन। यहाँ पर एक और नदी है यहाँ पर जो ये है आपको पाकिस्तान के बलूचिस्तान का जो समुद्री तटवर्ती इलाका है, ये नदी, इसका नाम है दाश्क नदी, ठीक है, वेरी गुड, दाश्क। तो महत्वपूर्ण नदियों के अलावा ये तीन नदी हैं जो आपको जानने चाहिए। इसके अलावा भी नदी है, एक नदी है यहाँ पर आपको, ये नदी छोटी सी, इतनी बड़ी नहीं है, इतनी बड़ी नहीं है, छोटी सी नदी है यहाँ पे, इसका नाम है लोथल इसके किनारे बसा हुआ है, इसका नाम है भोगवा नदी, भोगवा, ठीक है, बाद में चर्चा करेंगे। हाँ, और ये एक नदी तो ये जानते ही आप लोग, अब ये उपलब्ध नहीं है, ये भाग, ये गायब हो गई नदी। इस नदी का नाम है सरस्वती नदी, ठीक है, सरस्वती। तो उसकी चर्चा, इसी को घग्गर हाकड़ा कहते हैं, घग्गर हाकड़ा वर्तमान में, ठीक है। तो अभी हम लोग जो कर रहे हैं, अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, तो अभी हम लोग कर रहे हैं हड़प्पा सभ्यता का भौगोलिक विस्तार। मतलब भौगोलिक विस्तार का मतलब है कहां से कहां तक। तो ये देखिए, सबसे पहले जो सबसे उत्तरी बस्ती है इसकी, हड़प्पा सभ्यता की जो सबसे उत्तरी बस्ती है, ये है आपको सबसे उत्तर में, ये सिंधु झेलम चेनाब, ये चेनाब नदी के तट पर एक जगह है, इसका नाम है मांडा। तो मांडा जो है सबसे उत्तरी बस्ती है। सबसे दक्षिणी बस्ती है गोदावरी के सहायक प्रवरा के तट पर, जिसका नाम है दाइमाबाद। सबसे पूर्वी बस्ती है हिंडन के तट पर आलमगीरपुर, और सबसे पश्चिमी बस्ती है दाश्क नदी के तट पर, इसका नाम है सुतका गेंदोर। फाइन। तो हड़प्पा सभ्यता का भौगोलिक विस्तार है, सबसे उत्तर में है मांडा, सबसे दक्षिण में है दैमाबाद, सबसे पूरब में है आलमगीरपुर और सबसे पश्चिम में है सुतका गेंदोर। ठीक है, इस चीज को हम लोग अगर दूसरे तरीके से देखें तो इस चीज को ऐसे भी देख सकते हैं, अगर इसको ऐसे भी देखें तो ये ऐसे है, ये सबसे पश्चिम में है सुतका गेंदोर, सबसे पूरब में आलमगीरपुर, सबसे उत्तर में मांडा और सबसे दक्षिण में दैमाबाद। ये जो दूरी है सुतका गेंदोर से लेकर आलमगीरपुर के बीच, ये लगभग लगभग 1600 किलोमीटर है, और ये जो दूरी है मांडा से दैमाबाद की, ये लगभग लगभग 1200 किलोमीटर है। इस चक्करों में नहीं पड़ते हैं, ठीक है। और आप जब सारे बिंदुओं को आपस में मिला देंगे तो हड़प्पा सभ्यता की आकृति कैसी हो गई, तो ये आकृति है त्रिभुजाकार, ठीक है। तो इस पूरे सभ्यता का क्षेत्रफल है बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। यहाँ पे मैं आपसे एक चीज और बता दूं कि वर्तमान में आप बहुत जगह क्लास, आप बहुत सारे किताबों को पढ़ेंगे तो उसमें आपको मिलेगा कि सभ्यता का क्षेत्रफल, कुछ कुछ किताब दावा करते हैं कि चौदह लाख से कुछ ज्यादा है, कुछ लोग कहते हैं कि पंद्रह लाख के आसपास है, क्योंकि अनुसंधान कार्य चल रहे हैं, नए नए स्थल मिल रहे हैं। लेकिन प्रॉब्लम है कि अभी तक एनसीईआरटी में या सरकार की किसी किताब में इन साक्ष्यों को सम्मिलित नहीं किया गया है, तो इसलिए हम लोग अभी भी जो एनसीईआरटी के पुराने आंकड़े हैं हम उन्हीं को आधार मान के चलेंगे, बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ स्क्वायर किलोमीटर। फाइन। रफली आप कह सकते हैं, रफली इसका मतलब है लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर, तेरह लाख। अगर भारत के, भारत के क्षेत्रफल से तुलना करें तो भारत का जो क्षेत्रफल है वो लगभग तैंतीस लाख वर्ग किलोमीटर। तो आप इसको देख सकते हैं कि ये सभ्यता जो हड़प्पा की सभ्यता है, ये सभ्यता मतलब कोई छोटी सभ्यता नहीं थी, एक बहुत बड़ी सभ्यता थी और इसमें बहुत सारे स्थल मिल चुके हैं। अभी तक लगभग लगभग चौदह सौ पंद्रह सौ के आसपास नगर मिल चुके हैं। तो ये सभ्यता और जितने भी सभ्यताएं थी कांस्य युगीन सभ्यताएं, उनमें सबसे बड़ी सभ्यता, चाहे मेसोपोटामिया की बात करें, चाहे हम लोग नील नदी की सभ्यता की बात करें, तो सबसे बड़ी सभ्यता कौन सी है? तो सिंधु घाटी की सभ्यता या हड़प्पा की सभ्यता।